हेलो एवरीवन, आज हम UGCNET के सिलेबस में इकाई चार वैचारिक पृष्ठभूमि से लोहिया दर्शन के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर हम राम मनोहर लोहिया जी के बारे में जानेंगे, उनकी विचारधारा के बारे में जानेंगे और समाजवादी लोहिया जो है या सोशलिस्ट जो पार्टी है उसकी स्थापना, उसकी विचारधारा और किस प्रकार किस विचारधारा से ये प्रभावित थे, कौन से भारतीय और कौन से विदेशी जो दार्शनिक थे उनसे प्रभावित थे, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर जानेंगे। एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से हम इस पूरी जो लेक्चर होंगे उसको रखेंगे, तो आप इसको मिस ना करें और पर पॉइंट को आप बहुत ध्यान से सुनें। राम मनोहर लोहिया का जन्म 23 मार्च 1910 को हुआ था। 23 मार्च वही तारीख है जब हमारे जो स्वतंत्रता क्रांति के महान नायक हैं उनको फांसी की सज़ा हुई थी, है ना। तो यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं। और 23 मार्च 1910 को क्या है, लोहिया जी का जन्म हुआ था। 23 मार्च याद रखना। भारतीय इतिहास में राजगुरु, सुखदेव आदि को जो फांसी की सज़ा हुई थी ना, वही तारीख है ये, ठीक है। तो 23 मार्च 1910 को उत्तर प्रदेश के अंबेडकर नगर डिस्ट्रिक्ट में इनका जन्म हुआ था। वह भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी, प्रखर चिंतक और समाजवादी नेता थे। क्या थे? समाजवादी नेता थे, यानी सोशलिस्ट विचारधारा ये रखते थे और ये स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी भी थे। इनके दार्शनिक चिंतन और सामाजिक विश्लेषण की विचार पद्धति में मार्क्सवाद, भारतीय परंपरा, गांधी जी के प्रयोग और उनके शोध निदेशक बर्नर सुधाई जो हैं, जो कि एक प्रसिद्ध जर्मन अर्थशास्त्र अर्थशास्त्री हैं, का प्रभाव स्पष्ट परिलक्षित किया जा सकता है। सन 1967 के पूर्व सोशलिस्ट पार्टी की जो अनुगूंज हिंदुस्तान के राजनीतिक पटल पर थी, उसके पीछे लोहिया का चिंतन, जनसंघर्ष और कार्य के प्रति अटूट निष्ठा और ईमानदारी थी। यानी सोशलिस्ट पार्टी की जो स्थापना की थी उन्होंने किसने की थी? राम मनोहर लोहिया ने की थी। और उसमें इन्होंने क्या किया था? ईमानदारी और कार्य के प्रति अटूट अटूट निष्ठा जैसी विचारधारा इन्होंने रखी थी। इन्होंने न केवल समाजवाद को भारतीय चिंतन की मूल धारा से जोड़ने का प्रयास किया, बल्कि उसे मूर्त रूप देने का भी जो है ये भागीरथ प्रयास किया है। यानी कि जो समाजवाद की भारतीय चिंतन की जो मूल धारा है, जो समाजवादी विचारधारा है, उसको उस विचारधारा से लोगों को जोड़ा और उसको मतलब इम्प्लीमेंट करने का भी उसका पूरा पूरा इन्होंने प्रयास किया था। इसके बाद समाजवादी लोहिया, इस पर समझते हैं हम कि इन्होंने समाजवादी विचारधारा का विवेचन एशिया की विभिन्न समस्याओं को केंद्र में रखकर किया था। अपनी पुस्तक मार्क्स, गांधी और समस्या, है ना, क्या इनकी एक पुस्तक थी जिसका नाम था मार्क्स, गांधी और समस्याएं, में समाजवाद संबंधी अपने विचारों को क्या किया? विस्तार में प्रस्तुत किया। इन्होंने गांधीवाद तथा मार्क्सवाद जैसी दो परस्पर विचारधाराओं के मध्य दोनों को आपस में जोड़ने का प्रयास किया, है ना। इन्हीं के शब्दों में मतलब ये क्या क्या कहते हैं कि गांधी तथा मार्क्स जो हैं के पास सीखने के लिए बहुमूल्य कोश है, यानी हम गांधी और मार्क्स से बहुत कुछ सीख सकते हैं। इन्होंने मार्क्स की द्वंद्वात्मक भौतिकवादी व्याख्या को अपनाया, किंतु मार्क्स के वर्ग संघर्ष के सिद्धांत को स्वीकार नहीं किया। वे वर्ग संघर्ष के सिद्धांत को अनावश्यक और असंगत मानते थे। उनके अनुसार मानवता दो विकल्पों के मध्य जूझती रही है, वर्ग और जाति के बीच। यानी कि वो जो मार्क्स की जो विचारधारा थी उसमें जो ये वर्ग संघर्ष का सिद्धांत था उसको वे स्वीकार नहीं करते थे और इसे असंगत मानते थे, है ना। जबकि उन्होंने उसकी भौतिकवादी, द्वंद्वात्मक भौतिकवादी जो व्याख्या थी उसको अपनाया था। आगे हम देखते हैं कि जाति और वर्ग में सतत संघर्ष चलता रहता है, यदि ऐसा लोहिया मानते हैं, डॉक्टर लोहिया मानते हैं, यदि जाति दक्षिणपंथी और स्थायी शक्तियों का प्रतिनिधित्व करती है तो वर्ग सामाजिक गतिशीलता का। मानव इतिहास जाति और वर्ग के अंतर्द्वंद्वों की कहानी है। डॉक्टर लोहिया ने रूसी जो साम्यवाद की तीव्र मतलब रूसी साम्यवाद की वो आलोचना करते हैं, जहां इस रूसी साम्यवाद में क्या होता है, जहां व्यक्तिगत स्वतंत्रता को औद्योगिक विकास के लिए कुचल दिया गया। लोहिया की मान्यता थी कि सत्य की विजय धूर्तता और छल छद्म से नहीं हो सकती। आगे हम देखते हैं कि वे धर्म, दक्षिण पंथ और राजनीति को मिलाने के पक्षधर नहीं थे, क्योंकि इससे सांप्रदायिक सद्भाव में तनाव और कड़वाहट पैदा होती है। एशियाई सामाजिक व्यवस्था में नौकरशाही और विशेषज्ञों के बढ़ते हुए अनुच्च प्रभाव से वे चिंतित थे। आगे हम देखते हैं, नवीन समाजवाद को स्थापित करना सरल नहीं था। इसके लिए वह कुछ सुधारों को अनिवार्य समझते थे, जिनमें विश्व संसद की स्थापना, पूरे विश्व के जीवन स्तर का सुधार और उद्योगों व बैंकों का राष्ट्रीयकरण आदि शामिल है। यानी कि जो जो समाजवाद की ये बात करते थे वो नवीन समाजवाद की ये बात करते थे और उसमें क्या था, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट जो थे सुधार उसकी बात वो करते थे, जिसमें थी कि विश्व संसद की स्थापना करनी चाहिए, पूरे विश्व के जीवन स्तर का जो सुधार का प्रयास करना चाहिए, उद्योगों का राष्ट्रीयकरण कर देना चाहिए, बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर देना चाहिए। उस टाइम उन्होंने यही विचारधाराएं दी थी। भारत में समाजवाद स्थापित करने का जो कारण था, यानी प्रयोजन जो था वो क्या था, वो हम देखते हैं। आपको चौखंबा योजना के बारे में भी समझना होगा जब आप लोहिया दर्शन पढ़ते हैं, एग्जाम में पूछ सकते हैं आपसे। व्यक्ति की राजनीतिक स्वतंत्रता के लिए उन्होंने चौखंबा योजना प्रस्तुत की। इस योजना में उन्होंने राजनीतिक शक्तियों का विकेंद्रीकरण किया। क्या चौखंबा योजना में उन्होंने क्या किया था, जो राजनीतिक शक्तियां उसका विकेंद्रीकरण किया। चौखंबा योजना के अंतर्गत जैसे ग्राम, मंडल, प्रांत और केंद्र, इन शक्तियों के विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया। यानी जैसे फोर लेवल्स पे मतलब छोटे पहले छोटे लेवल पे व्यवस्था होनी चाहिए, जैसे ग्राम लेवल पे, फिर मंडल पे, फिर प्रांत लेवल पे, फिर केंद्रीय लेवल पे, इस तरह क्या है। विकेंद्रीकरण की जो व्यवस्था है उस पर इन्होंने जोर दिया था, जो आज के टाइम में भी विकेंद्रीकरण व्यवस्था को फॉलो किया जा रहा है। तो शक्ति के विकेंद्रीकरण का सुझाव इन्होंने चौखंबा योजना में दिया था। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने देश की मातृभाषा को प्रतिष्ठित करने के लिए भी अहम योगदान दिया। उन्होंने गरीबों एवं शोषितों को अपने अधिकारों की मांग के लिए मुखर किया। साथ ही उन्होंने पेट की समस्याओं को ही नहीं अपितु मन की समस्याओं को भी सुलझाने का प्रयास किया। राम मनोहर लोहिया को भारतीय सभ्यता व संस्कृति में अथाह प्रेम था। उनके संस्कारों में उनकी झलक विद्यमान है। उसमें भारत की आध्यात्मिक और पश्चिम की कार्यक्षमता का मिश्रण है। तो हम देख सकते हैं कि राम मनोहर लोहिया को मातृभाषा का एक मतलब स्ट्रॉन्ग सपोर्टर के रूप में देखा जाता है। उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मातृभाषा का सपोर्ट किया था। उनका नारा था, मानेंगे नहीं पर मरेंगे नहीं। आगे वे कहते हैं, वे अन्याय के विरुद्ध लड़ाई के प्रेरणा स्रोत हैं। वे पूरे विश्व में सकारात्मक बदलाव के पक्षधर थे। उनका दर्शन विश्व शांति का दर्शन माना जाता है। निशस्त्रीकरण, विश्व विकास समिति, अंतर्राष्ट्रीय वाद, संयुक्त राष्ट्र संघ का पुनर्गठन और विश्व सरकार की उनकी योजनाएँ उन्हें विश्व नागरिक और उनके दर्शन को विश्व दर्शन सिद्ध करती है। अगर हम आर्थिक विकास की बात करें तो आर्थिक विकास की रूपरेखा में हम देखते हैं, उनकी मान्यता थी कि गांधीवाद सत्याग्रह तथा आर्थिक और राजनीतिक क्षेत्रों में विकेंद्रीकरण को अपनाए जाने की नीति के माध्यम से ही मार्क्सवाद के लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। यानी जैसे वो क्या थे, वे आर्थिक विकास की रूपरेखा उन्होंने अपनी तरफ से भी निश्चित की थी, जिसमें वो मानते थे कि गांधीवादी सत्याग्रह और आर्थिक और राजनीतिक क्षेत्र में विकेंद्रीकरण को अगर अपनाया जाएगा और उसके माध्यम से मार्क्सवादी लक्ष्य को हम आसानी से पा सकते हैं। आगे डॉक्टर लोहिया इस बात को स्वीकार करते थे कि आर्थिक विकास और सामाजिक बुराइयों को दूर करने के लिए गांधीवादी दर्शन से बढ़कर अन्य कोई तकनीक नहीं है। महात्मा गांधी की तरह डॉक्टर लोहिया भी बड़ी-बड़ी मशीनें लगाने के विरोध में थे, तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, ये बड़ी-बड़ी मशीनों के ये विरोधी थे। इस सत्य को जीवन में प्रतिष्ठित करने के लिए मर्यादा अमर्यादा और सीमा असीमा का ध्यान रखना होगा। मार्क्सवाद भौतिक उत्पादन और संतुष्टि तो प्रदान कर सकता है, किंतु आध्यात्मिक शांति नहीं। भौतिक संतुष्टि समाजवाद का एकमात्र लक्ष्य नहीं है, ऐसी बात जो है वो लोहिया मानते हैं। आगे जो हैं वो कहते हैं विशेष अधिकार वाले शोषण वर्ग, जो शोषक वर्ग का वर्गीकरण वे निम्न रूप में करते हैं। विशेष अधिकार वाला वर्ग संपत्ति, जाति और भाषा के आधार पर।
और वर्गों का गठन वो नौकरशाह, अधिकारी, उच्चतम वर्ग और निम्न मध्यम वर्ग और सर्वहारा वर्ग के रूप में करते हैं। समाज में व्यापक विसंगतियों को समझने के पश्चात लोहिया ने इन विसंगतियों को दूर करने के लिए कुछ नीतियों का प्रतिपादन किया था, जो इस प्रकार हैं। जाति नीति, भूमि नीति, अन्न नीति, आय नीति, मूल्य नीति, राष्ट्रीय श्रम नीति और भाषा नीति। इन्होंने ना सात क्रांति की पर एक दृष्टिकोण, दृष्टि हमें देखने को मिलती है उनकी। लो, डॉक्टर लोहिया ने सात क्रांतियों की अवधारणा इस रूप में प्रस्तुत की है। नर नारी की समानता के लिए, दूसरा रंग भेद के कारण राजकीय, आर्थिक तथा वैचारिक असमानता के विरुद्ध, और तीसरा था संस्कारगत जन्म जाति प्रथा के विरुद्ध और पिछड़े वर्गों को विशेष अवसर प्रदान करने के लिए। इसी तरह पर्दे की गुलामी के खिलाफ स्वतंत्रता तथा विश्व लोक राज्य के लिए। फिर वो आगे है, हम देखने को मिलता है फाइव की व्यक्तिगत पूंजी संबंधी विषमताओं के विरुद्ध तथा आर्थिक समानता के लिए। आगे निजी जीवन में अंधिकार आवश्यक हस्तक्षेप के विरुद्ध तथा लोकतंत्रीय पद्धति के लिए और अस्त्र शस्त्रों के विरुद्ध और सत्याग्रह के लिए। हम देखते हैं कि डॉक्टर लोहिया के शब्दों में आज संसार में बड़े बड़े आंदोलनों और क्रांति का युग है। इनको समझना उतना ही ज़रूरी है कि हम संसार की उन्नति में अपना हिस्सा बटाएँ, इसलिए कि हमें आज़ादी की लड़ाई लड़ने में मदद मिले। विश्ववादी व्यक्तित्व के बारे में वो क्या कहते हैं कि डॉक्टर लोहिया एक विश्ववादी व्यक्तित्व संपन्न व्यक्ति थे। विश्ववादी व्यक्तित्व थे वो राम मनोहर लोहिया, और उनके बारे में संपन्न व्यक्ति थे। वे अंतर्राष्ट्रीय एकता पर बल देते थे, राष्ट्रवाद के भी पक्षधर थे। वे विश्व एकता के अधिक्य अधिकता थे, अधिक अधिवक्ता थे। उन्होंने अपनी एक अंग्रेजी पुस्तक में लिखा है, शुद्ध रूप में अंतर्राष्ट्रवाद तब तक उत्पन्न नहीं हो सकता जब तक कि उनके समर्थक इस तथ्य को अनुभव नहीं करते कि विश्व नीतियों का वर्तमान संघर्ष सभ्यताओं का संघर्ष है और जिनके ऊपर विजय विश्व के मस्तिष्कों को एक करके प्राप्त की जा सकती है। इतिहास बोध में हम देखते हैं कि डॉक्टर लोहिया के इतिहास विषयक विचार अरस्तु के सिद्धांत से समानता रखते हैं। उन्होंने मार्क्स के आर्थिक विवेचन के सिद्धांत को अस्वीकार कर दिया। इतना ही नहीं, उन्होंने हीगलवादी दृष्टिकोण को भी स्वीकार नहीं किया। डॉक्टर लोहिया ने इतिहास के संबंध में अपने विचारों का प्रसार अपनी एक रचना जो है व्हील्स ऑफ हिस्ट्री 1955 में किया है। इसी प्रकार उन्होंने कोणार्क, नालंदा, अजंता, एलोरा आदि में अंकित मूर्तियों और भित्ति चित्रों में एक दिव्य प्रतिभा के दर्शन किए हैं। इस प्रकार हमने जो लोहिया दर्शन है उसको कंप्लीट कर लिया है और हमने बहुत सीरियसली इसको समझा है विदाउट कोई टाइम वेस्ट किए। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं। हालाँकि एग्ज़ाम में अगर लोहिया दर्शन से रिलेटेड कोई भी पुश क्वेश्चन आएगा तो सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही आएगा। ये आपकी UGCNET unit four की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। इसके बाद मार्क्सवाद है, ऐसी मनोविश्लेषणवाद आदि विभिन्न प्रकार की जो विचारधाराएं हैं वो सभी यूनिट फोर की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी। आप वहाँ जाकर अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। इससे ना केवल आपको चीज़ें समझ में आ रही है बल्कि बुक से पढ़ने की आदत भी पड़ रही है और साथ ही आपको ईजिली जो है मटेरियल प्रोवाइड हो रहा है। और ये जो मटेरियल है जो आपको प्रोवाइड हो रहा है ये पीडीएफ, ये दृष्टि आईएएस की बुक है UGCNET के लिए, वहाँ से है, तो आप इसको देख सकते हैं। और इस तरह अगर आपको ये मटेरियल अच्छा लग रहा है तो आप ये बुक भी खरीद सकते हैं। बाकी thank you for watching, take care, bye bye.